madhya pradesh में दो हज़ार तेईस के chunav को लेकर भाजपा आलाकमान के द्वारा उनतालीस सीटों को चयन किया गया था। उनतालीस चयन सीटों में से chhatarpur की दो सीटें थी, एक chhatarpur एक महाराजपुर, जहां chhatarpur से पूर्व राज्य मंत्री lalita yadav को Ticket दिया गया भाजपा की ओर से, तो वहीं कयास लगाए बैठी chhatarpur से पूर्व प्रत्याशी Archana Guddu Singh, जहां अर्चना सिंह का Ticket कटने के बाद लगातार अर्चना समर्थक रोडों पर उतरे और महिलाएं भी दफ्ती लेकर पहुंची कि हमें chhatarpur में अर्चना चाहिए, मगर वो मांग करती रही लगातार, पर हुआ कुछ नहीं। इसलिए हम आज वरिष्ठ पत्रकार प्रतीक खरे जी के पास आए हैं, समझेंगे कि अगर chhatarpur में छह विधानसभा है, अगर अर्चना सिंह को भाजपा कहीं से प्रत्याशी नहीं बनाती है और अर्चना सिंह दूसरी किसी पार्टी के संपर्क में आती है, तो क्या chhatarpur की छह विधानसभा में भाजपा को चित होना पड़ेगा क्या, चितखानी खाना पड़ेगा क्या? इसको लेकर हम आज वरिष्ठ पत्रकार प्रतीक खरे जी से पूछते हैं। जी भाई साहब, शुभ परिचय।
मेरा नाम प्रतीक खरे है, मैं वरिष्ठ पत्रकार हूँ।
अगर chhatarpur से lalita yadav अर्चना सिंह को Ticket नहीं मिलता है और lalita yadav को प्रत्याशी बनाया गया है, अगर archana Guddu Singh किसी अन्य पार्टी के संपर्क में आती हैं तो क्या वो छह विधानसभा chhatarpur में आती हैं तो छह विधानसभा में भाजपा को हार मिलेगी क्या?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने कैसे ये भूल कर दी, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि अर्चना सिंह और पुष्पेंद्र प्रताप सिंह केवल chhatarpur विधानसभा के नेता नहीं हैं, बल्कि ये पूरे जिले के जन नेता हैं। पूरे जिले के एक एक गांव में इनका जनाधार है और पार्टी ने किस सर्वे के आधार पर ये निर्णय लिया, ये हम लोगों की समझ से बाहर है।
पुष्पेंद्र प्रताप सिंह की राजनीतिक कैरियर क्या रहा?
पुष्पेंद्र प्रताप सिंह का राजनीतिक कैरियर छात्र संघ की राजनीति से उन्होंने अपना कैरियर शुरू किया और छात्र संघ की लगातार कई वर्षों तक राजनीति करने के बाद वो भारतीय जनता पार्टी के जिले के जिला उपाध्यक्ष जिलाध्यक्ष बने युवा मोर्चा के। उसके बाद फिर उन्हें युवा मोर्चा का प्रदेश उपाध्यक्ष बनाया गया। फिर वो भारतीय जनता पार्टी के जिला महामंत्री रहे और उसके बाद उन्हें भारतीय जनता पार्टी का जिलाध्यक्ष बनाया गया और वर्तमान में वो भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश कार्य समिति के सदस्य हैं।
अर्चना जी का राजनीतिक कैरियर क्या रहा? पहले नगर पालिका अध्यक्ष में उन्होंने पहला chunav कब लड़ा?
अर्चना सिंह जी चूँकि पुष्पेंद्र प्रताप सिंह जी नेता थे और दो हज़ार आठ में नगर पालिका की महिला सीट थी, महिला सीट के लिए आरक्षित थी, तो उनकी पत्नी को अर्चना सिंह को दो हज़ार आठ में नगर पालिका का Ticket दिया गया और उन्होंने साढ़े सात सौ वोटों से नगर पालिका का chunav जीता। उसके बाद दो हज़ार तेरह में उन्हें दोबारा नगर पालिका का प्रत्याशी बनाया और वो साढ़े सत्रह हज़ार वोटों से नगर पालिका की जीत उन्होंने दर्ज की। दो हज़ार अठारह में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी ने chhatarpur विधानसभा से विधायक का उम्मीदवार बनाया और कांटे की टक्कर के बाद वो सिर्फ सत्ताईस सौ वोटों से chunav लूज कर गए।
लोगों का कल जैसे उनकी कावड़ यात्रा निकल रही थी archana Guddu Singh की, वहाँ लोगों का, महिलाओं का, ग्रामीण क्षेत्र सा हुजूम जो देखने को मिला, हजारों की संख्या में लोग पहुंचे, ये उनका ऐसा क्या है, प्रेम है जनता के प्रति, क्या है?
देखिए, मैंने आपको पहले ही बताया कि ये लोग जन नेता हैं। इन्होंने जो भी काम किए हैं पिछले दस पंद्रह वर्षों में सीधे जनता से जुड़े हुए काम किए हैं। जैसे महिलाओं की सुहागनों का आयोजन कराना, दशहरे पे पूरे बाजार में, पूरे गांव-गांव में लोगों को पान खिलाने जाना, नवरात्रि के समय पे गांव-गांव में देवी मूर्तियों की स्थापना करवाना, जो गांव में खिलाड़ी होते हैं, छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, टीम होती है, उनके पास संसाधन नहीं होते हैं, उन्हें क्रिकेट के सामान उपलब्ध कराना, जो संगीत की मंडलियां होती हैं गांव में, मंदिरों में भजन पूजन करती हैं, उन्हें संगीत के सामान उपलब्ध कराना, कहीं भी भंडारा हो रहे हैं, यज्ञ हो रहे हैं, वहाँ व्यक्तिगत रूप से जाके, तो इस तरीके से इन लोगों की जो राजनीति का आधार रहा है वो एक तरह से लोगों से जुड़ाव करके रहा है। मतलब एक पूरे जिले को उन्होंने परिवार भाव से देखा है। उन्होंने केवल ये नहीं देखा कि ये chhatarpur विधानसभा का व्यक्ति है, पूरे जिले से कहीं से भी कोई भी व्यक्ति उनके पास आया है। जैसे उनका एक सबसे बड़ा ड्रीम ड्रीम प्रोजेक्ट जो है वो ये है कि जिले से कोई भी गरीब व्यक्ति अगर उनके यहाँ शादी का कार्ड देने बेटी का आता है और उन्हें लगता है कि ये गरीब व्यक्ति है, तो तुरंत उसको एक टीन तेल और एक टीन डालडा व्यवहार के रूप में ये देते हैं। इसके अलावा उसने जो भी मदद की मांग की वो भी ये अपनी ओर से करते हैं। तो इस तरह से इनका एक एक परिवार से जुड़ाव है, तो पूरे जिले में उनकी राजनीति का असर है।
और एक चीज़ सबसे बड़ी अहम चीज़ है, जैसे lalita yadav दो हज़ार अठारह में बड़ा मनेरा से चुनाव लड़े, वहाँ भी उन्हें छत्तीस परसेंट वोट मिला। वहीं दो हज़ार अठारह में Archana Guddu Singh chhatarpur से चुनाव लड़ती हैं, उन्हें वोट परसेंटेज बयालीस परसेंट मिला। तो कहीं ना कहीं ग्रामीण स्तर पे हमेशा भाजपा हारती चली जा रही थी। मैंने मुझे अच्छे से याद है दो हज़ार तेरह के चुनाव में ग्रामीण क्षेत्र हारी, दो हज़ार आठ का चुनाव ग्रामीण स्तर पे हारी, मगर दो हज़ार अठारह में फिर एकदम से इनका वोट बैंक अर्चना सिंह का ग्रामीण स्तर में इतना बढ़ता है, ये क्या है?
देखिए, मैंने आपको बताया कि जो ग्रामीण क्षेत्रों में है वो उनका बहुत ज़बरदस्त पकड़ है लोगों के पास। chhatarpur विधानसभा में लगभग एक सौ पैंसठ मतदान केंद्र हैं। उस एक सौ पैंसठ मतदान केंद्रों में से एक सौ अड़तीस मतदान केंद्रों पर अर्चना सिंह चुनाव जीती। केवल कुछ मतदान केंद्र ऐसे थे जहां पर एक तरफा वोटिंग हुई और इस तरह से उनको जो है सत्ताईस सौ के समथिंग वोटों से हार का सामना करना पड़ा और तिरसठ हज़ार वोट उनको मिले, जो कि कभी नहीं मिले। जब lalita yadav यहाँ से चुनाव लड़ी थी तो उनको चालीस बयालीस हज़ार वोट मिले थे, तो लगभग बीस हज़ार वोटों का इजाफा हुआ। और ये तीस पैंतीस जो पोलिंग बूथ थे, आ, मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र जो थे, वहाँ पर नब्बे पंचानवे परसेंट वोटिंग हुई और उन बूथों पर इनकी हार हुई, जिस कारण से इनको, उनको सत्ताईस सौ वोटों से चुनाव हारना पड़ा। तो ग्रामीण क्षेत्रों में इनका बहुत ज़बरदस्त वो है और शहरी क्षेत्र में चूँकि ये कह सकते हैं कि दस साल नगर पालिका अध्यक्ष रहीं, हालांकि उन्होंने शहर का पूरा चहुमुखी विकास किया है, लेकिन हो सकता थोड़ा सा एंटी इनकम्बेंसी रही हो, जिस कारण से शहरी क्षेत्रों में ये कुछ पोलिंग बूथों पर उनको जो है हार का सामना करना पड़ा।
अच्छा, एक चीज़ और है कि जैसे उनका आपने बताया इतना राजनीतिक बड़ा कैरियर रहा, सब कुछ रहा, भाजपा ने टिकट नहीं दिया। अगर ये निर्दलीय जाएंगी, किसी अन्य पार्टी से अगर टिकट इन्हें मिलता है और इन्हें कोई और अन्य पार्टी अगर इन्हें देती, तो क्या छह विधानसभा भाजपा के लिए जीतना मुश्किल कर देंगे क्या?
मुझे लगता है कि अभी भारतीय जनता पार्टी अपनी भूल सुधार करेगी, क्योंकि जिस तरह से उनको टिकट से वंचित करने के बाद लोग सड़कों पर उतर रहे हैं। अभी कल ही उनकी कांवड़ यात्रा थी और उस कांवड़ यात्रा में जब लोगों को ये पता है कि इनको टिकट नहीं मिला और ये अब ये पाँच साल राजनीति में सक्रिय नहीं रहेंगे, उसके बाद भी जो कल जन सैलाब उमड़ा है, और सबसे बड़ी चीज़ कि कांवड़ यात्रा में भी हजारों लोग हाथों में इस बात की तख्तियां लिए थे कि अर्चना सिंह को chhatarpur से उम्मीदवार बनाया जाए। तो मुझे ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी अपनी जो भूल उन्होंने की है उनकी चयन समिति ने, और कहाँ से किस सर्वे के आधार पर उन्होंने दूसरे प्रत्याशी को उम्मीदवार बनाया है, तो मुझे लगता है ये भूल सुधार होगी। और अभी फ़िलहाल ऐसा तो मुझे नहीं लग रहा है कि वो किसी दूसरी पार्टी में जाएंगे, लेकिन यदि वो किसी पार्टी में जाते हैं तो पूरे ज़िले की सीटों पर इसका असर पड़ेगा।
जो गुप्त सूत्रों से जानकारी मिली है कि कांग्रेस और आप और बी एस पी तीनों संपर्क कर रही हैं लगातार।
अब देखिए, ये तो वही बता पाएंगे कि उनसे कौन-कौन पार्टियां संपर्क कर रही हैं, कौन नहीं कर रही हैं। मैं तो एक पत्रकारिता की दृष्टि से और जो सामने दिखता है उस हिसाब से मैं आपको बता सकता हूं कि अगर पार्टी ने अपनी भूल सुधार नहीं की तो जिले की सभी छह सीटों पर उनको नुकसान हो सकता है भारतीय जनता पार्टी।
अच्छा, कल संबोधित करते हुए अर्चना सिंह ने, हमने एक वीडियो देखा, वहीं बहुत तेज भावुक हो गई, लोगों से अपनी कुछ राय रख रही थी, वो राय भी नहीं रख पाई, इतनी भावुक हो गई। तो क्या अर्चना सिंह, लोग ग्रामीण क्षेत्र से आए, गर्मी में तपती हुई धूप में लोग बैठे थे, उन्हें देख के भावुक हो गई या कुछ और उनके अंदर विचार थे?
कल जिस तरीके से कल मैं भी वहां पर कवरेज करने गया था, कल जिस तरीके से जन सैलाब उमड़ा है तो स्वाभाविक रूप से एक जन नेता को ये देख के कि हमने ये बोया है कि मेरा टिकट कटा है उसके बाद भी लोग हमारे साथ हैं, तो इमोशनल होना स्वाभाविक है।
आपने भी देखा होगा।
और मुझे लगता है कि वही इमोशनल वो हुई हैं और उनकी आंखों में आंसू आए हैं।
ये थे हमारे साथ प्रतीक खरे जी, वरिष्ठ पत्रकार। उनका कहना है कि अगर chhatarpur में भाजपा अपनी भूल स्वीकार करे और कहीं ना कहीं से archana guddu singh को प्रत्याशी बनाए तो भाजपा के लिए बेहतर होगा। अगर भाजपा प्रत्याशी नहीं बनाती है और archana guddu singh कहीं कांग्रेस या अन्य पार्टी से संपर्क साधेंगे तो निश्चित ही chhatarpur की छह विधानसभा में इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। chhatarpur से प्रदीप सिंह, टीवी नाइन के लिए।